दोस्तों, इस video में बात करेंगे generator और motor में क्या difference होता है। यदि मैं आपको कहूँ कि आपके घरों या हमारे सभी के घरों में generator है जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है, तो क्या आप यकीन कर पाओगे? हाँ, बिल्कुल यकीन कर पाओगे अभी थोड़ी देर के बाद में। वैसे इन दोनों में difference बता पाना बहुत मुश्किल है, लेकिन फ़र्क होता है इनके प्रिंसिपल में, इनके वर्क करने के तरीके में। दोस्तों, एक होता है generator और एक होता है alternator. इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों ही इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, लेकिन alternator होता है वह 220 वोल्ट की एसी सप्लाई जनरेट करता है, यानी अल्टरनेटिंग करंट जनरेट करता है। लेकिन जो generator होता है वह एसी और डीसी दोनों जनरेट कर सकता है। अभी आप इस motor को देखो, यह एक 24 वोल्ट dc motor है, जिसको मैं यदि यहाँ से सप्लाई दे रहा हूँ तो यह आसानी से रोटेट कर रही है, आप देख पा रहे होंगे। अब यदि मैं इस motor के सप्लाई टर्मिनल को डिस्कनेक्ट कर देता हूं और यहां पर एक छोटा सा बल्ब लगा देता हूं और इस रोटर को हाथ से घुमाता हूं तो यह इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है और बल्ब भी जल रहा है। इसका मतलब यह हुआ कि एक motor ही एक generator है और एक generator ही motor है। लेकिन यार ऐसे कैसे हो सकता है, इस पर थोड़ा सा समझते हैं। सबसे पहला difference motor generator में यह होता है कि motor इलेक्ट्रिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है और मैकेनिकल एनर्जी को अपन शाफ्ट से कलेक्ट कर सकते हैं, और जो generator होता है वह मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। तो यह तो हो गई बाहर की बात, लेकिन इसके अंदर ऐसा क्या होता है वह समझना जरूरी है। जो बड़े-बड़े पावर स्टेशन होते हैं जहां पर बिजली बनती है, वहां पर synchronous generator यूज होता है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए, और पावर स्टेशन पर बहुत सारे generator एक साथ पैरेलल में लगे रहते हैं। यहाँ पर कई बार ऐसा होता है कि मान लीजिए किसी generator का प्राइम मूवर फेल हो जाता है। प्राइम मूवर का मतलब है कि जो टरबाइन इस generator को घुमाता है वह फेल हो जाता है। तो यह जो generator है जो पहले इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहा था, अब यही generator इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करने लग जाएगा और एक motor की तरह काम करने लग जाएगा। लेकिन हमारे घरों में जो motor यूज होती है वह induction motor यूज होती है, वह सिर्फ motor का ही काम कर सकती है। यदि इसको आप हाथ से घुमाएंगे तो मुश्किल से 1-2 वोल्ट जनरेट करेगी, क्योंकि इसका जो रोटर है उस पर कोई मैग्नेट नहीं होती है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए। लेकिन इसको मॉडिफाई किया जा सकता है और इसको मॉडिफाई करके generator की तरह काम करवाया जा सकता है। यदि इसके रोटर पर मैग्नेट को लगा दिया जाए तो यह generator की तरह काम करने लग जाएगा। Motor और generator जिस प्रिंसिपल पर काम करते हैं उसका नाम है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। जब किसी कंडक्टर को किसी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रोटेट करवाया जाता है तो वह कुछ फोर्स एक्सपीरियंस करता है। और मैग्नेटिक फील्ड का मतलब होता है, जैसे ये दो मैग्नेट है, इनके बीच के अंदर आप यदि कोई लोहे की चीज रखोगे तो वह उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगी। इसका मतलब है कि इन दोनों मैग्नेट के बीच में जो ये एरिया है यह इनका मैग्नेटिक फील्ड है। यहाँ पर आप देख सकते हो motor के इस पार्ट को बोलते हैं रोटर जो रोटेट करता है, और यह जो बाहर वाला पार्ट होता है इसको बोलते हैं स्टार्टर जो फिक्स रहता है। अब अपन देखते हैं कि यह जो synchronous generator है वह कैसे काम करता है।
और इस सिंक्रोनस generator को समझेंगे अपन इस dc motor की हेल्प से, जो मेरे पास में है। मैंने इसको ओपन कर लिया है। तो generator के केस में सबसे पहली चीज़ क्या होती है कि जो हमें पावर सप्लाई मिलती है, जो अपने को मैकेनिकल सप्लाई मिलती है, वो यहाँ इस रूटर के थ्रू मिलती है। तो रूटर के ऊपर कनेक्टेड रहता है टरबाइन, और जब टरबाइन घूमता है तो ये रूटर भी घूमने लग जाता है। तो अभी ये जो रूटर देख रहे हो ये है एक सिलेंड्रिकल शेप में है, और जो सिंक्रोनस generator का जो रूटर होता है वो भी सिलेंड्रिकल शेप में ही होता है। तो मैं क्या करता हूँ, इस रूटर को थोड़ा मॉडिफाई कर देता हूँ। ये आप साइड में एक पिक देख रहे हो उसके अकॉर्डिंग। तो मैं मॉडिफाई किस टाइप से करूँगा इसको, इसमें चार पोल लगा दूंगा, दो इस साइड में लगा दूंगा और दो इस साइड में पोल लगा दूंगा। और पोल क्या हुआ, एक तरीके से मैग्नेट होती है, और उस मैग्नेट पे मैं वाइंडिंग कर दूंगा इस टाइप की। तो जो वाइंडिंग होगी उस वाइंडिंग को बोलेंगे अपन फील्ड वाइंडिंग। यहाँ पर आप यह डिवाइस देख रहे हो, इसको बोलते हैं कम्यूटेटर। इस कम्यूटेटर को मैं यहाँ से हटा दूंगा और कम्यूटेटर की जगह लगा दूंगा स्लिप रिंग। और स्लिप रिंग के थ्रू जो ये मैंने फील्ड वाइंडिंग बताई इसको मैं दूंगा डीसी सप्लाई। तो फील्ड वाइंडिंग में क्या होगा, फील्ड जनरेट होगा। अभी आप इस रूटर की आप कोयल देखो, कोयल की देखो एक साइड देखो, ये कोयल इस साइड में है और वह घूमते घूमते इधर से आते हुए यहाँ पर आ जाती है। तो जो मतलब ये है कि जो इसका एंगल होगा वो 180 डिग्री का होगा, यानी कोयल की जो एक साइड होगी वो नॉर्थ साइड में रहेगी और कोयल की जो दूसरी साइड रहेगी वो साउथ साइड में रहेगी। अभी अपन इसी चीज़ को समझते हैं इसी थोड़ा इस डायग्राम की हेल्प से। इस डायग्राम में आप देख रहे हो इधर है नॉर्थ पोल, इधर है साउथ पोल, और जो हमारी फ्लक्स लाइनें हैं वो नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरह इस इस तरीके से फ्लो करती है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो ये जो रूटर है, ये मान लो मैंने इसकी मार्किंग इस पे भी कर रखी है और इस पे भी कर रखी है। तो यह रूटर जैसे एक नंबर पे है, एक नंबर पे होगा तो फ्लक्स लाइनें जैसे ऐसे फ्लक्स लाइनें जा रही है, तो यहाँ पे तो बिल्कुल भी फ्लक्स लाइनें कट नहीं कर रहा है, तो जो इसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा वो भी ना के बराबर होगा। तो यहाँ पे देखो ऑलमोस्ट जीरो ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है। थोड़ा सा आगे बढ़ेगा, दो नंबर पे थोड़ी सी ज़्यादा फ्लक्स लाइन कट कर रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा सा और ज़्यादा ईएमएफ इंड्यूस होगा। तीन नंबर पे यहाँ पे देखो मैक्सिमम फ्लक्स लाइनें कट कर रहा है, तो यहाँ पर मैक्सिमम ईएमएफ इंड्यूस होगा। बाकी अपन यदि आगे बढ़े तो यदि साउथ साइड में ये एक नेगेटिव में जाएगा तो नेगेटिव सेवन नंबर पे मैक्सिमम ईएमएफ इंड्यूस कर रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि यह जो generator है बेसिकली यही जो motor है यह एक एसी ईएमएफ इंड्यूस करती है। जब ये घूमती है तो जो फ्लक्स इसमें जनरेट होता है वो एसी होता है, अल्टरनेटिंग होता है। यानी दुनिया में कोई भी generator ऐसा नहीं है जो डीसी जनरेट करता है, सभी के सभी एसी जनरेट करते हैं। उसको इस कम्यूटेटर की हेल्प से डीसी में कन्वर्ट कर दिया जाता है। यह एक तरीके का मैकेनिकल रेक्टिफायर है। तो synchronous generator के केस में क्या होता है, जैसे मैंने इसको मॉडिफाई कर दिया, यहाँ पे फील्ड वाइंडिंग लगा दिया, यह है स्टेटर, इसमें क्या है परमानेंट मैग्नेट लगी हुई है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से इन परमानेंट मैग्नेट को हटा के यहाँ पर एक वाइंडिंग सेट कर देता हूँ, जिसको मैं बोलूँगा स्टेटर वाइंडिंग। अब स्टेटर वाइंडिंग मैं कैसे सेट करूँगा, मेरे पास में यहाँ पर वायर है, उसकी हेल्प से मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे मान लो मैं एक स्टेटर पे एक कोयल लेता हूँ यहाँ पे, और उस कोयल को सेट कर देता हूँ 120 डिग्री के एंगल पर दूसरी साइड यहाँ पर। इसके बीच में ये एंगल होगा 120 डिग्री, दूसरी मैं कोयल लूँगा उसको 120 डिग्री पे यहाँ पर रखूँगा वो इसके पास में रखूँगा और यहाँ पर उसका एंगल एक 120 डिग्री और रख दूंगा। तीसरी एक कोयल लूंगा, उसको इससे 120 डिग्री रख के ऐसे तीन कोयले मैं स्टार्टर पे सेट कर दूंगा और एक वाइंडिंग बना दूंगा। जब मैं ऐसे तीन कोयले स्टार्टर पे सेट कर दूंगा तो वो हो जाएगी स्टेटर वाइंडिंग। तो होगा क्या, अब जैसे सबसे पहले यह रोटर रोटेट करना शुरू होगा। एक चीज़ मैं यहाँ पर बता देता हूँ आपको, यह जो स्टेटर होता है और ये रोटर, इसके बीच में स्मॉल सा एयर गैप होता है। क्योंकि एयर गैप इसलिए होता है क्योंकि यह एक मैकेनिकल डिवाइस है और यह स्टेटर को टच होगा तो हीटिंग होगी और हीटिंग से यहाँ पर ब्लास्ट भी हो सकता है। तो यहाँ पर अब सबसे पहले जब ये रोटर रोटेट करना शुरू करेगा ऐसे, तो इसमें रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा, ठीक है। रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा तो यहाँ पर इसमें फ्लक्स जनरेट होगा। फ्लक्स जनरेट होगा तो क्या होगा, यह फ्लक्स कट करेगा, यह जो मैंने 120 डिग्री की आपको वाइंडिंग बताई थी स्टेटर, इसको कट करेगा। तो जब इसको कट करेगा तो इसमें भी फ्लक्स जनरेट होगा और फ्लक्स मैंने अभी बताया था ये जो था ये अल्टरनेटिंग था, तो यहाँ पर भी अल्टरनेटिंग स्टेटर वाइंडिंग में फ्लक्स जनरेट होगा। तो फ्लक्स जनरेट होगा तो ईएमएफ जनरेट जनरेट होगा और जो स्टेटर है उससे अपन आउटपुट कलेक्ट कर लेंगे यहाँ से इसके टर्मिनल से, क्योंकि स्टेटर अपना फिक्स रहता है तो आउटपुट कलेक्ट करना आसान होता है। तो फाइनली क्या हुआ, जो स्टेटर है स्टेटर से अपन थ्री फेज सप्लाई कलेक्ट कर लेंगे, अपने को मिल जाएगी और ये अपन अपने घरों में दे देंगे। अब motor के केस में क्या होता है, इसका जस्ट थोड़ा सा ऑपोजिट होता है। motor के केस में क्या होता है, थ्री फेज सप्लाई अपन देते हैं यहाँ से, फिर स्टेटर के अंदर रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा, फिर उसमें फ्लक्स जनरेट होगा, फिर वो फ्लक्स करेगा रूटर कट को, रूटर को कट करेगा और रूटर में रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा और रूटर भी रोटेट करने लग जाएगा। तो यह एक दूसरे के एकदम जस्ट ऑपोजिट है, इनमें कोई ज़्यादा फर्क नहीं होता है। अब अपन बात कर लेते हैं alternator की। alternator और generator में ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं होता है। alternator में यदि यहाँ पर एक कम्यूटेटर लगा हुआ है, इसको मैं हटा देता हूँ तो ये एक alternator बन जाएगा, मतलब अल्टरनेटिंग करंट प्रोड्यूस करेगा। और alternator मेनली हमारी गाड़ियों में यूज होता है, उसके पीछे मेन पर्पज ये है, वहाँ पर dc generator पर यूज नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि dc generator में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है यह कम्यूटेटर, क्योंकि यह जो कम्यूटेटर है ना ये थोड़े टाइम बाद में ख़राब हो जाता है। यदि आप देखो यहाँ पर देखोगे इसके अंदर, तो यहाँ पर ब्रशेस लगे हुए हैं, यहाँ पर ये ब्रशेस लगे रहे हैं, इसके पीछे स्प्रिंग है और यह ब्रशेस दोनों सेट रहते हैं इस कम्यूटेटर पे। तो जैसे जैसे ये घिसते जाएंगे तो स्प्रिंग इसके फोर्स लगाएगी और इस पे टच रहेंगे। तो कुछ टाइम बाद में क्या होगा कि ये ब्रशेस कंप्लीटली घिस जाएंगे, तो अपने को फिर इनको गाड़ी में से जो अपना generator है उसको निकालना पड़ेगा और उसको ब्रशेस को चेंज करवाना पड़ेगा, यानी उसकी मेंटेनेंस कॉस्ट बढ़ जाएगी। जबकि alternator में ब्रशेस होते ही नहीं है तो वहाँ पर ईजिली उसको मेंटेन किया जा सकता है, उसका मेंटेनेंस बहुत ही कम होगा। और फाइनल में जो भी गाड़ी में इक्विपमेंट होते हैं जो एसी सप्लाई से रन करने होते हैं उनको एसी से रन करवा दिया जाता है, जो डीसी में रन करेंगे वहाँ पे रेक्टिफायर लगा के उसको डीसी में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। अभी synchronous generator में एक चीज़ और आती है, वो क्या है कि जैसे synchronous generator में मैंने आपको बताया कि चार पोल लगाएं, जो अपना स्पीड का फॉर्मूला होता है एन, वो होता है 120 एफ बाई पी। यहाँ पर एफ क्या होता है, फ्रीक्वेंसी जो हमारे इंडिया में ऑलमोस्ट फिक्स है, 50 हर्ट्ज की ही होती है। पी होते हैं नंबर ऑफ पोल्स, एन होती है स्पीड, और ये 120 एक फिक्स वैल्यू है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे यदि मैं चार पोल रखता हूँ, फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज फिक्स है तो मेरे को जो यहाँ से स्पीड मिलेगी वो 1500 आरपीएम मिलेगी, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे यदि नंबर ऑफ पोल को बढ़ा देता हूँ तो स्पीड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो जो विंड generator होते हैं उनमें क्या होता है, वो धीरे इसीलिए घूमते हैं क्योंकि उनमें जो स्पीड है ना उसको कम कर दिया जाता है पोल्स की वैल्यू को बढ़ाकर। और जब पोल को अपन बढ़ा देंगे तो अपनी फ्रीक्वेंसी में जो आउटपुट मिलेगा वो 50 हर्ट्ज ही मिलेगा अपने को। तो मेन फंडा यही होता है कि अपने को फ्रीक्वेंसी को मेंटेन करना होता है।
अब यहाँ पर आपके लिए एक क्वेश्चन है कि जो यूएसए है वहाँ पर जो फ्रीक्वेंसी यूज होती है वो 60 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी यूज होती है, लेकिन हमारे इंडिया में 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी होती है। ऐसा क्यों होता है? ज़रूर से कमेंट बॉक्स में बताना। और विंड मिल पे मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है, यदि आप उस वीडियो को देखोगे तो आपका बहुत नॉलेज बढ़ेगा। और यदि आपके पास में induction motor के अलावा यदि कोई भी motor है जो dc motor है, उसको आप विंड मिल बना के उसे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करवा सकते हो, आपकी कोई बैटरी चार्ज कर सकते हो, फ़ोन चार्ज कर सकते हो, छोटे मोटे इक्विपमेंट्स रन कर सकते हो। तो ये था मेरी तरफ से एक कंप्लीट वीडियो जिसमें motor और generator के difference के बारे में अपन ने बात की। यदि आपको कुछ पूछना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, उस पर अपन बात करेंगे। और भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप चैनल पर विजिट जरूर कर सकते हो, जहाँ पर आपको और भी अच्छे अच्छे वीडियो मिलेंगे जो डेफिनेटली आपका नॉलेज बढ़ाएंगे। और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.